तो आचुके हैं नहीं हो एक्जाम्पल के साथ क्या कर रहा है आपको एक्जाम्पल नमर 14 डिवाइड करना है एक रूट 15 बाइट रूट 3 बिल्कु सिंपल है यह हो गया आपका एक रूट 15 और यह हो गया आपके पास रूट 3 तो देखो मैंने आपको पहले ही बताया था कि रूट के अंदर जो डिजिट है मैं उसको ब्रेक कर सकता हूं 3 5 बिल्कु सकते हैं आप देखो रूट 3 से रूट 3 कैंसल आउट हो गया क्या बचा के वल अब बच गया वूट से 8 चला गया 4 ताइम यानि की बचा आपके पास 4 रूट 5 बस यह अंसर हो जाएग आपका आपके पास और बेस कंसेप्ट के अंदर मतलब इतना हाड नहीं लगेगा आपको कंसेप्ट ठीक है अई होप क्लियर हो गया और फिल्पी कोई डाउट लगे तो कमेंट सेक्शन बताना पिलते नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाए